Hi guys, welcome to my YouTube channel. तो यार मैं हूं शाश्वत तिवारी और आज की वीडियो में बात करने वाले मेजॉरिटी एलिमेंट की। तो स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को। तो ये कह रहा है कि given array A of n elements, find the majority element in the array. अब मेजॉरिटी एलिमेंट क्या है? Majority element in an array A of size n is an element that appears more than n by two times in the array. ठीक है, मतलब कोई ऐसा एलिमेंट आपको बताना है जो array में आधा से ज़्यादा बार अपीयर हो रहा हो। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से मेरा array है ये, जो कि नीचे दिया हुआ है, मैंने वहीं से पिक किया है। यहाँ आपके मेजॉरिटी एलिमेंट है थ्री। क्यों? क्योंकि थ्री की नंबर ऑफ ऑकरेंसेस कितनी है? थ्री है, वन टू थ्री। ठीक है, एंड इस array की साइज़ कितनी है? array की साइज़ कितनी है? array की साइज़ है मेरी फाइव, तो five by two will be somewhat two, two point five नहीं होता, हम डेसिमल इग्नोर करते हैं। तो दो से ज़्यादा बार जो भी एलिमेंट आ रहा है, ध्यान रखना, अगेन बता रहा हूँ, दो बार नहीं, दो से ज़्यादा बार। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है appears more than n by two times. ठीक है, not n by two times, not like greater than equal to n by two times, but greater than n by two times. Okay, that's it. तो अब इसे आप फाइंड आउट कैसे कर सकते हो? ब्रूट फोर्स अप्रोच, एक एलिमेंट पकड़ो, बाकियों को चेक करो। मैंने थ्री को पकड़ा, मैं चेक कर रहा हूँ थ्री कितनी बार है। ठीक है, देन मैंने वन को पकड़ा, चेक कर रहा हूँ वन कितनी बार है, देन अगेन थ्री आ गया। यहाँ पे आप क्या यूज़ कर सकते हो, एक एडिशनल डेटा स्ट्रक्चर में भी आप सेट यूज़ कर सकते हो। मैं कह सकता हूँ कि मैं जो एलिमेंट पिक कर रहा हूँ उसे सेट में डाल दूँ, इनमें चेक करूँ क्या जिस एलिमेंट पे मैं खड़ा हूँ वो सेट में ऑलरेडी प्रेजेंट है। अगर है दैट मीन्स ये मैं सेकंड टाइम देखने वाला हूँ, तो मैं उसे स्किप कर सकता हूँ। जैसे कि मैं कह सकता हूँ मैं सेट में हूँ, मैंने पहले देख लिया थ्री, फिर देख लिया वन, वन, फिर वापस से मुझे आया थ्री, तो मैं चेक करूँगा कि अब थ्री मेरे ऑलरेडी सेट में है, तो बिग ऑफ वन टाइम में रिट्रीवल देता है ये, तो that's why I am saying कि सेट यूज़ करो। तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ भाई थ्री ऑलरेडी मैं देख चुका हूँ, तो आप उसे स्किप मारोगे। अगला एलिमेंट भी थ्री है, उसे आप स्किप मारोगे। अगला एलिमेंट टू है, उसकी आप फ्रीक्वेंसी निकालोगे। बट इस अप्रोच में दिक्कत क्या है, आप मे बी अगर सारे एलिमेंट यूनिक हों, वर्स्ट केस जहाँ पे आपको आंसर नहीं मिल रहा, तो वहाँ पे हमारे सेट में exactly same number of elements आ जाएंगे, तो आपकी स्पेस हो जाएगी, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी big O of n where n is the size of the array, and आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी big O of n square. ठीक है, एन स्क्वेयर क्यों हो जाएगी? क्योंकि आप एक एलिमेंट फिक्स कर रहे हो एंड देन पूरे array में ढूंढ रहे हो उसे, दूसरा फिक्स कर रहे हो पूरे array में ढूंढ रहे हो। ठीक है, तो आप एन एलिमेंट्स को एन टाइम सर्च कर रहे हो, दैट मीन्स कि आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी एन स्क्वायर होने वाली। चलो ये चीज़ें हो गई, बहुत क्लियर है, बट अब मुझे आंसर चाहिए ना, तो इसका बेटर अप्रोच क्या है? तो यार मैंने एक वीडियो बनाई थी count more than n by k elements, आप उसे भी जाके चेकआउट कर सकते हो। काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम है एंड बहुत लोगों ने उसे प्यार भी दिया उस वीडियो को।
अब बात करते हैं कि यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं। तो मैं आपको यार एक सिनेरियो बताता हूँ एंड then मैं बताऊँगा कि एल्गोरिथम कौन सी है। हम यहाँ पे एक बेसिकली एल्गोरिथम सीखने वाले हैं। आई होप आपने नाम वाम पढ़ लिया होगा अभी तक टाइटल पे, स्टिल देख लेते हैं। सो दिस इज़ कि मुझे uh, तीन मेरा तीन बार अपीयर हो रहा है, ठीक है। वन मेरा एक बार अपीयर हो रहा है, ठीक है। टू मेरा एक बार अपीयर हो रहा है। That's it, this is my element, ठीक है, and this is my frequency, ठीक है, कौन सा एलिमेंट कितनी बार अपीयर हो रहा है। अब यहाँ पर एक बात बताओ, मुझे पता है कि मेरा अगर आंसर लाई करेगा, अगर लाई करेगा तो उसके काउंट्स कितने होने चाहिए, एटलीस्ट उसकी फ्रीक्वेंसी आपके एरे के साइज के आधे से ज़्यादा होगी। दैट मीन्स ये फैक्ट है कि बाकी एलिमेंट्स की कंबाइंड फ्रीक्वेंसी भी आधी नहीं पहुंच रही होगी, ठीक है। तो इस चीज़ का फैक्ट क्या है, इस चीज़ का फैक्ट ये है कि भाई अगर आपके एरे में दस एलिमेंट हैं और एक एलिमेंट छः बार ऑकर कर रहा है, तो बाकी जितने भी एलिमेंट हैं आपके एरे में उनकी जो फ्रीक्वेंसी है वो बट नेचुरल है कि सिक्स से कम होने वाली है, एंड सिक्स से आई मीन कि आधे से कम होने वाली। भाई एक एलिमेंट आधे से ज़्यादा है तो बाकी वाला आधे से कम होगा ना, बैलेंस कर रहे हैं ना दो लोग। अब आप बैलेंस कैसे बनाते हो लाइफ में, अगर आपका पार्टनर थोड़ा ज़्यादा ही क्लेवर है तो आप उतने ही सीधे होते हो, तभी तो बैलेंस हो पाता है। तो this is how balancing works and no offence, so this is how this works. तो मैं अब ये बता सकता हूँ कि अगर मेरी फ्रीक्वेंसी किसी एक एलिमेंट की आधे से ज़्यादा यानी बाकियों की आधे से कम होने वाली, यानी कि बाकियों को अगर मैं इस करंट एलिमेंट में माइनस भी करता चला जाऊँ तो भी मेरी फ्रीक्वेंसी ज़ीरो से ज़्यादा होगी। दैट मीन्स वन एक बार आ रहा है, टू एक बार आ रहा है, इनकी कंबाइंड फ्रीक्वेंसी है दो बार। अगर मैं इस टू को थ्री से माइनस भी कर दूँ, स्टिल I know कि मैं एक बार तो एटलीस्ट अपीयर कर ही रहा हूँ। तो बस यही है मेरी एल्गोरिथम जिसे मैं कह सकता हूँ। सो दिस इज़ इट. ये है मेरी Boyer Moore majority voting algorithm जो कहती है कि अगर एक बंदा मेजॉरिटी वोट लेके बैठा है, यानी आप बाकियों के वोट उसमें माइनस कर दो, स्टिल वो ज़ीरो से ऊपर रहेगा। सो लेट्स से हम यहाँ पे अब इस एल्गोरिथम को समझते हैं। इसके कुछ स्टेप्स हैं। सबसे पहले आपको दो वेरिएबल चाहिए होगा, एक चाहिए होगा एक चाहिए होगा कैंडिडेट जिस पर आप चेक कर रहे होगे, एक आपको चाहिए होंगे नंबर ऑफ वोट्स, ठीक है। ये दो वेरिएबल्स हो गए मेरे पास। अगला काम क्या है, मुझे बता कर, मुझे कह, मैं कहता हूँ कि भाई इफ़ मेरे जो नंबर ऑफ वोट्स हैं अगर वो इक्वल इक्वल ज़ीरो हैं, यानी मेरे वोट्स ख़त्म हो जाते हैं, that means choose a new candidate, choose a new candidate, क्योंकि हमें पता है कि जो मेरा मेजॉरिटी है, मेजॉरिटी एलिमेंट, वो कभी भी ज़ीरो से कम नहीं होने वाला है। दैट मीन्स जब भी मैं हिट कर जाऊँ ज़ीरो को, मैं कहूँगा choose a new candidate. And if current element, current element equals equals your candidate, Candidate, so I can say this is votes plus plus, else it will be votes minus minus, ठीक है। मतलब मैं थ्री को ढूंढ रहा हूँ, मुझे थ्री मिलता जा रहा है तो मैं वोट्स अपने बढ़ाते जाऊँगा, कोई और मिल रहा है तो वोट्स माइनस करते जाऊँगा। अगर मेरा वोट कभी भी किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे ज़ीरो हिट कर जाता है तो मैं करंट एलिमेंट को ही कैंडिडेट बना दूंगा, ठीक है। इस तरह का कुछ काम हम यहाँ करने वाले हैं। So let's dry run this algorithm first. इसे हटाते हैं, इसे भी हटाते हैं and let's check on this. तो मेरा कैंडिडेट है थ्री एंड इसके वोट्स हैं at the given point of time one, ठीक है। आगे चलते हैं, मुझे वन मिला, ठीक है। अब वन क्या है मेरा वोट कैंडिडेट के बराबर नहीं है, दैट मीन्स ये वोट कम होना है। So I can say one minus one will be zero. अब आप कहोगे भैया यहाँ पे ज़ीरो के यहाँ पे कैंडिडेट को चेंज करो, नहीं, हम कैंडिडेट को स्टार्टिंग में चेंज करेंगे, नेक्स्ट इटरेशन में चेंज करेंगे। नेक्स्ट इटरेशन में मुझे थ्री मिला, मैं कहता हूँ कि मुझे थ्री मिला, क्या मेरा कैंडिडेट थ्री है? तो हाँ भाई, वोट्स को बढ़ा करके वन कर दो। आगे चलते हैं, नेक्स्ट मैं कहूँगा मेरा कैंडिडेट थ्री है, हाँ भाई थ्री है, वोट्स को बढ़ा करके टू कर दो। आगे आगे मिला टू, क्या मेरा कैंडिडेट टू है? नहीं, तो वोट्स को कम करके वन कर दो। एंड आप एरे के बाहर आ गए। तो जब आप इटरेशन एंड कर जाओगे तो फाइनली आपको जो कैंडिडेट में वेरिएबल में वैल्यू है वही आपका मेजॉरिटी एलिमेंट है। इस वोट्स का, इस टोटल नंबर ऑफ वोट्स का ये मतलब नहीं कि ये एलिमेंट इतनी बार प्रेजेंट है, ये ये मतलब है कि आधे से इतनी बार ज़्यादा प्रेजेंट है, ठीक है। तो अगर आप इसमें थोड़ा सा ट्वीक करो, अगर आप इसमें एन बाई टू कर लो तो आपको पता चल जाएगा इस एलिमेंट की फ्रीक्वेंसी भी क्या है, ठीक है। So this is how Boyer Moore majority voting algorithm works, but ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। Now let's code it quickly. Candidate, ठीक है, मुझे कैंडिडेट चाहिए। I can say minus one and int votes is equal to zero. Minus one क्यों लिया? क्योंकि अभी हम ऑब्वियसली इसे अभी इनिशियलाइज नहीं कर रहे, अब यहाँ पे करेंगे। I equal I equal zero, I is less than size and then I plus plus. ये यार ये कभी ए लिखते हैं कभी ए आर आर लिखते हैं, leetcode पे अच्छा है वो फॉलो करते हैं नम्स का। If votes equal equal zero, ठीक है, यानी आपके नंबर ऑफ वोट ज़ीरो हो जाते हैं तो क्या करो, नए कैंडिडेट को इलेक्ट करो, ठीक है, कैंडिडेट। इसीलिए मैंने वोट्स को यहाँ पे इनिशियली ज़ीरो किया हुआ है कि भाई पहली बार में क्या ज़ीरो मिले, वैसे ही नया कैंडिडेट चूज़ कर लो, तो आप माइनस वन को लेके आगे कभी नहीं चलने वाले हो, ठीक है। So A of I, and obviously इस बंदे को आपने चूज़ किया तो इसे आपको एक वोट तो देना ही पड़ेगा। सो दैट्स इट, या मैं इसे वोट्स इक्वल वन ही कर लेता हूँ, ठीक है। अगेन अब यहाँ पर सीन क्या है, यहाँ पे सीन है कि भाई एल्स पार्ट में चलो। एल्स पार्ट मुझे क्या कहता है कि Just a second, else part, else part मुझे कहता है कि इफ़ मेरा जो करंट एलिमेंट है a of i, if it equals equals the candidate I am looking for, candidate I am looking for, then I can say this will be a votes plus plus, else it would be a votes minus minus, ठीक है, दैट्स इट। अब आपका जो भी मेजॉरिटी एलिमेंट होगा वो पहुँच जाएगा। बट अगर हम यहाँ पर, अगर हम यहाँ पर रिटर्न कैंडिडेट करते हैं, ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बताया था, तो ये गलत है, ठीक है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए यार क्योंकि आपको यहाँ पे क्वेश्चन में दिया है कि, अ, आपको माइनस वन रिटर्न करना है जब मेजॉरिटी एलिमेंट प्रेजेंट ना हो। That means this is not that sure कि इस, अ, क्वेश्चन में मेजॉरिटी एलिमेंट हमेशा आपको मिलेगा ही। अगर मिलेगा तब तो यही है, बट अगर नहीं मिलने वाला है तो यहाँ नंबर ऑफ वोट्स होंगे आपके ज़ीरो एंड एक कैंडिडेट ऐसे कोई भी एलिमेंट होगा, मोस्ट प्रोबेबली लास्ट एलिमेंट होगा array का, ठीक है। अब यहाँ पर मुझे चाहिए एक नेक्स्ट फंक्शन जो मुझे बताएगा, एक बूलियन फंक्शन जो हाँ या ना रिटर्न करेगा कि भाई जो मेरा है एलिमेंट क्या ये मेजॉरिटी है। So I can say I can calculate it in big of n time, तो ज़्यादा, अ, टाइम टेकिंग काम नहीं है। साइज एन मैं अपने कैंडिडेट को भी ले जाता हूँ कि भाई ये मेरा कैंडिडेट है। नाउ लेट्स से कि, अ, एक काउंटर रख लेते हैं is equal to zero. I can say कि, अ, for <coughs> int i is equal to 0, i is less than size, then I plus plus. Now I will check for this candidate. So if a of I equal equal candidate, ठीक है, तो I can say counter plus plus, ठीक है। अब मुझे पता चल गया इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, तो I can say return true या फॉल्स रिटर्न करना है। जो ट्रू कब होगा, जब आधे से ज़्यादा होगा, तो आई कैन से कि मेरा जो काउंटर है that should be greater than, exactly greater, greater than equal to नहीं करेंगे, greater than, uh, size by two, ठीक है, that's it, n by two size by two. तो ये, uh, ट्रू फॉल्स रिटर्न कर जाएगा। तो मैं कह सकता हूँ कि इज मेजॉरिटी, मेजॉरिटी में आपने array पास किया था, आपने साइज पास की थी, आपने कैंडिडेट पास किया था, कैंडिडेट अगर ये चीज़ ट्रू है, अगर ये चीज़ ट्रू है, मैं यहाँ पे टर्नरी ऑपरेटर यूज़ कर रहा हूँ, आप इफ एल्स यूज़ कर सकते हो। अगर ये चीज़ ट्रू है तो आप क्या रिटर्न करोगे, फॉल्स है तो आप क्या रिटर्न करोगे, फॉल्स है तो माइनस वन रिटर्न करना है, ट्रू है तो जो भी कैंडिडेट है, कैंडिडेट है उसे रिटर्न करना है। एंड यहाँ पे सिंपली एक रिटर्न फंक्शन यूज़ कर लो, ठीक है। So that's it. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि ये, uh, किस तरह से सॉल्व हो रही है। <clears throat> ओके, तो मेरा आंसर थ्री था एंड थ्री ही आया। Now let's try submitting it. So I guess आपको समझ में आ गया होगा आज हमने वीडियो में क्या किया। बेसिकली हमने आज एक नई एल्गोरिथम भी सीखी है। सो कमेंट ज़रूर करना यार अगर आपको ये एल्गोरिथम पहले से पता थी या नहीं पता थी, and if this is the, uh, first time some error occurred but still हमारा सबमिशन हो गया, तो दैट्स। तो बस यार ये था आज की वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, एंड ऑल्सो अगर आप इस चैनल पे नए हो तो आप पूरी प्रॉब्लम सॉल्विंग की सीरीज चेकआउट कर सकते हो। अगर आप इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या कुछ भी करने वाले हो तो आप पूरी सीरीज चेकआउट कर सकते हो। हमने कई सारे क्वेश्चंस कर लिए अराउंड, uh, आई गेस ये सेवेंटी एट्थ या सेवेंटी नाइन्थ वीडियो है। सो ऐसे कई सारी वीडियोस आने वाली हैं। तो बस यार ये था आज की वीडियो में, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।